मित्रों नमस्कार, welcome to Nirjhar Gyan. The Hindu analysis में एडिटोरियल सेक्शन कवर करना है हमें आज, ठीक है। तो इस सेक्शन को कवर करेंगे और साथ ही हमारा टॉपिक जो है मैं बता दूं, इन्फॉर्म कर दूं, let's I wish to inform you that today my topic is related to international relation, that is I R. हम शॉर्ट में कहना इसे हम कह सकते हैं कि I R है ना, I R का टॉपिक हमारा है, that's related to international relation, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, उस पर बात करेंगे हम। हमारा हेडिंग यहाँ पे है ऑफुल साइलेंस, it means भयंकर चुप्पी। देखो इस सीरीज के साथ आपकी जो वर्ड मीनिंग है वो भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, उसके साथ ही आपकी English understanding, this series will make your English understanding and Hindi also as well as Hindi understanding also very strong, काफ़ी अच्छा बना देगा, आपकी भाषा और पकड़ अच्छी हो जाएगी, है ना। तो चलिए बिना किसी देरी के अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। Let's have new slide. Yes, this is awful silence. अब देखो यहाँ पे इंडिया चाइना के बारे में बात की गई है। There is a matter between India and China. India must publicly clarify the seriousness of the situation with China along the L S, L A C. अब एल ए सी जानते हो ना, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है ना, जो भारत और चीन के बीच है, जो उन्नीस सौ बासठ के बाद जो यथा स्थिति जो बनी थी उसके वो उसको मतलब इंडिकेट करता है। तो दोनों देश इस पर शांति बनाने के पक्ष में हमेशा रहते हैं, लेकिन कभी कभार टेंशन तो उभरता ही है। तो इंडिया मस्ट पब्लिकली क्लेरिफाई कि भारत को यहाँ कर रहा है कि पब्लिकली क्लेरिफाई मतलब सार्वजनिक रूप से स्पष्ट करना चाहिए कि सीरियसनेस ऑफ सिचुएशन, कि सिचुएशन की गंभीरता क्या है, सिचुएशन क्या है आखिर। Nearly a month after the first skirmishes on the L A C. अब देखो स्क्रिमिशेज क्या होता है, आपसी झड़प, झड़प जो हुआ था एल ए सी पे इंडियन एंड चाइनीज सोल्जर्स के बीच में, उसके लगभग एक महीने बाद है ना रिपोर्ट जो आई है, the situation on the ground still appears to be tense, कि सिचुएशन जो है जमीनी स्तर पर वो अभी भी तनावपूर्ण है। While there has been no official explanation, लेकिन फिर भी कोई ऑफिशियल आधिकारिक जो नोटिफिकेशन है, एक्सप्लेनेशन है, नहीं आया है कि क्या हुआ वहाँ पे, आखिर एक्चुअली स्थिति क्या है, what has happened there since five May, five, five में से वहाँ क्या हो रहा है, क्या क्या डेवलपमेंट हुआ है। हम जानते हैं कि फर्स्ट डे क्लैश हुआ था पेंगोंग त्सो लेक, पेंगोंग त्सो लेक है एक वहाँ पे, उसमें दोनों देश गश्ती करते हैं लेकिन आपस में टकराव नहीं होता है ना, वो एल ए सी का ही पार्ट है वो भी। There is enough information to conclude that, अब देखो इतना इन्फॉर्मेशन तो पर्याप्त है कि हम समझ सकते हैं कि एक निष्कर्ष निकाल सकते हैं, एक निष्कर्ष पे आ सकते हैं, कंक्लूड कर सकते हैं। कंक्लूड का होता है निष्कर्ष निकालना, है ना, किसी तथ्य पे पहुंचना कि most serious such stand off India and China have seen in years, कि इंडिया और चीन ने सबसे जो कठिन स्टैंड ऑफ तनाव देखा है एज रिपोर्टेड बाय हिंदू। अब हिंदू न्यूज़पेपर का हम देख रहे हैं तो हिंदू में रिपोर्ट किया गया था, बताया जा रहा है कि सोर्सेज से, सोर्स बताते हैं कि the number of Chinese soldiers, कि चीनी सैनिकों की संख्या है, एग्रेशन है With which they have dealt with Indian soldiers as well as numbers of points of conflict indicate strategic action by Chinese commander. अब देखो यहाँ पे बता रहा है कि एग्रेशन जो हुआ है चीन की तरफ से, या फिर बताएँ कि उन्होंने जैसे भारतीय सैनिकों के साथ डील किया है, उनके साथ व्यवहार किया है, तो ये तो हम कह सकते हैं कि एक रणनीतिक रूप से वो कोई काम कर रहे हैं, एक प्लानिंग के साथ कर रहे हैं वो चीनी, है ना, चीनी सैनिक के प्लानिंग के साथ कर रहे हैं, कोई ना कोई इसके पीछे है, वहाँ की सरकार कर रही है चाहे चीनी सैनिक कर रहे हैं। अब देखो while both governments have been careful to keep the tone of their comments sober. अब देखो लेकिन दोनों सरकारों ने क्या किया, अपने कमेंट्स लिमिट किए हैं, कुछ बोल नहीं रहे हो, ना ही चीन सरकार कुछ बोल रही ना भारत सरकार कुछ बोल रही, एक तरह से चुप्पी छाई हुई है कि हम डील कर रहे हैं, यार कैसे आप डील कर रहे हैं। The fact that both sides have repeatedly mention that talks are on is also proof an ongoing situation. देखो ये कह रहा है कि टॉक्स चल रहे हैं ऑनगोइंग सिचुएशन पे, है ना। A full de-escalation will um, entail soldiers being able to return to their normal LAC patrols. अब देखो एक फुल डिस्कलेशन हो जाए तो क्या होगा, इसे सोल्जर जो है अपने LAC पेट्रोल्स पे चले जाएँगे, सामने जो स्टैंड ऑफ की सिचुएशन है वो नहीं रहेगी। समथिंग मिलिट्री जो ऑफिसर्स हैं, है ना, जो मिलिट्री ऑफिसर जानते हो ना, जो सैनिक के पदाधिकारी होते हैं, मिलिट्री ऑफिसर्स होते हैं, तो समथिंग मिलिट्री ऑफिसर्स की यहाँ पे बात की जा रही है, say will probably need a high level political intervention. वो कह रहे हैं कि यहाँ पे एक हाई लेवल राजनीतिक हस्तक्षेप, उच्च स्तरीय राजनीतिक हस्तक्षेप की बात है, आवश्यकता है। And for the Indian side, भारतीय साइड के लिए, and insistence that Chinese soldiers who appear to have been the aggressors, कि चाइनीज जो सोल्जर्स हैं वो एग्रेसर की भूमिका में आए हैं, अवरोधक की भूमिका में आए हैं या अतिक्रमण अतिक्रमण कर रहे हैं, returning to positions they previously held. अब देखो in the midst of this sensitive negotiation, ये नेगोशिएशन चल रहा है भारत और चीन के बीच में। अब बीच में क्या हुआ, the interventions by the US come as in inopportunate distraction. अब देखो इन इनऑपर्चुन अब डिस्ट्रैक्शन क्या है बताता हूँ। यहाँ पे भारत और चीन की बात चल रही है, आपसी संबंध की बात चल रही है, दोनों टेंशन पे बात चल रही है। तो यूएस का कमेंट आ गया अमेरिका का कि मतलब डिस्ट्रैक्शन की तरह ही है कि भटकाने के लिए कि हम तैयार हैं, we are ready ready to mediate, हम बीच में मध्यस्थता करने के लिए तैयार हैं। अरे ये क्या है। The first comment last week by when a senior state department officer, देखो लास्ट वीक क्या होता है, एक सीनियर डिपार्टमेंट जो ऑफिसर था अमेरिका का, उसने क्या कहा था, उसने चाइना को अक्यूज किया था, दोष दिया था of being aggressive on several fronts, कि वो काफ़ी फ्रंट्स पे, कई मोर्चों पे एग्रेसर रहा है, एक तरह से उत्पादक, मतलब कह सकते हैं कि एग्रेसर आई मीन जो एक तरह से उग्र व्यवहार करे, है ना, several forms and posing a threat to its neighbours, कि वो कई मोर्चों पर ऐसा गलत व्यवहार कर रहा है और अपने पड़ोसियों के लिए खतरा बन रहा है। Was followed by the president Donald Trump's offer this week, कि ये डोनाल्ड ट्रंप का जो ऑफर आया इस सप्ताह, इससे पहले उनका कमेंट आया था एक ऑफिसर ने यूएस के, to mediate between Delhi and Beijing, या दिल्ली को इंडिया को रेफर कर रहा है, बीजिंग चीन को रेफर कर रहा है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो, comments appear to have been made in consultation with India. India has made it clear, Bharat ने क्लियर कर दिया, स्पष्ट कर दिया, लेकिन भारत की जो टोन थी ना वो बिल्कुल एक सधी हुई टोन थी कि it will not accept Mister Trump's offer and had denied his claim that he spoke to Prime Minister Modi on the issue, है ना। अब भारत ने क्या किया, उसने उस, उनके क्लेम को अस्वीकार कर दिया कि मैं आपकी जो प्रस्ताव है उसको स्वीकार नहीं कर सकता। भारत ने सिंपल तरीके से कहा कि बातचीत चीन के साथ हमारी जारी है, है ना, कोई एक तरह से सीमित बयान दिया, ना ही अमेरिका नाराज हो ना ही चीन नाराज हो, ठीक है। The government's first priority now must be to end the current stand off. तो गवर्नमेंट का फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होना चाहिए, प्रथम प्राथमिकता ये होनी चाहिए कि जो वर्तमान स्टैंड ऑफ है उसको हम, वर्तमान तनाव को उसको खत्म करें। And then for its senior officials to enter serious talks on LAC demarcation. अब देखो, और दूसरा काम है कि अपने सीनियर ऑफिसर्स को लगाए वहाँ पे कि एलएसी जो डिमार्केशन है, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का जो सीमांकन है, उस पर बात करे, उस पर बात चले आखिर कि ये डिस्प्यूट सॉल्व हो जाए। Given all the new infrastructure being built by India. अब देखो भारत का जो न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है इंडिया के थ्रू जो बन रहा है, भारत जो बना रहा है, it may also be necessary to negotiate new border management protocol that were last updated in thirteen, 2013। अब देखो यहाँ पे यह है कि इसको भी उसमें अपडेट किया जाना चाहिए 2013 में। The government must also investigate how a big buildup of Chinese soldiers was not acted upon earlier. Beyond this, इसके अलावा देखो, इसके परे देखो, it must take a full assessment of just what China's final aims are. ये भी देखना चाहिए कि चाइना का फाइनल एम क्या है। Is the summer conflagration meant to deflect attention from Beijing's current problems over the coronavirus pandemic? अब ये तो नहीं है कि जो वर्तमान जो कोरोना वायरस पेंडेमिक है, कोरोना वायरस महामारी है, इस पर, इसके संदर्भ में बीजिंग पर ज़बरदस्त आरोप लग रहे हैं, कई यूरोपियन कंट्री लगा रहे हैं, अमेरिका लगा रहा है, इसे ध्यान भटकाने का ये जरिया तो नहीं है कहीं, ये भी देखना होगा। To deter India from its infrastructure push for roads and bridge to connect its northern frontiers all the way to Karakoram pass. Bharat को काराकोरम पास तक जो पहुंच भारत बनाना चाहता है, है ना, नॉर्दर्न फ्रंटियर्स में, उत्तरी मोर्चे में, उसके लिए भारत क्या कर रहा है, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण कर रहा है। क्या उससे रोकना तो नहीं है चीन का मोटिव कि हम भारत को यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं करने देंगे, या न्यू दिल्ली को ये तो रिमाइंड नहीं करवाना है या याद दिलाना चाहता है चीन की ज्योग्राफिकल जो वल्नरेबिलिटीज हैं, जो एक तरह से हम कहते हैं संवेदनशीलता है, है ना, वो closer maritime relationship in Indo Pacific with, की भारत और रूस का जो इंडो पैसिफिक साझेदारी है, सॉरी भारत और यूएस का जो इंडो पैसिफिक साझेदारी है जो चल रहा है, और कहीं उसके, उसके कारण तो ये नहीं हो रहा है। तो कई सारे फैक्टर हो सकते हैं। In all these three scenarios, अभी तीन सिनेरियो हम देखें, the first steps for the government could be to publicly clarify the seriousness. अब देखो, अब भारत को इन सब स्टेप में क्या करना है, सबसे पहले सीरियसनेस जो इसका बीजिंग का जो करंट प्रॉब्लम है ओवर कोरोना वायरस पेंडेमिक, उस पर मतलब स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए। To deter India from its infrastructure push, I think this sentences are repeated, ये सेंटेंस रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। The same line here, publicly clarify the Let me check it. Yes, public clarify the seriousness of the situation at the LAC. LAC के पास जो सीरियस उसका मतलब सिचुएशन है उसको क्लैरिफाई करना चाहिए। And to build build consensus around its plan for a firm pushback, और एक, एक मतलब एक सधी हुई एक सटीक कदम लेने के लिए, है ना, अपने प्लान के बारे में एक तरह से हम कन, मतलब समर्थन जुटाना चाहिए। And an assertion of its position along the disputed line, और अपनी जो डिस्प्यूटेड लाइन है उस पर अपनी पोजीशन जो है वो सही से बनाए रखनी चाहिए, क्योंकि हमारी जो सामरिक जो नीति है वो बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए, है ना। तो यहाँ पे कई सारे पॉइंट्स उठे हैं कि भारत अमेरिका का जो संबंध है उससे चीन तिलमिलाया हुआ है। दूसरी बात कि अभी को-, कोविड नाइन्टीन को लेकर जो चीन पर आरोप लग रहे हैं, जांच की बात की गई है, उसका भारत ने समर्थन किया है, तो इससे भी चीन तिलमिलाया हुआ है। और दूसरी बात इसमें एक और पॉइंट है कि भारत वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है, तो उससे भी ती-, चीन को डर लग रहा है, क्योंकि चीन तो पहले ही कर चुका है ये काम, अब भारत भी कर लेगा तो चीन नहीं चाहता कि भारत इस क्षेत्र में आगे बढ़े, तो ये भी फैक्टर्स हो सकते हैं। तो देयर आर मेनी फैक्टर्स, है ना। अब भारत के साथ ही इंडिया का टेंशन चल रहा है, तो कई सारे फैक्टर्स हैं, उससे देखने की आवश्यकता है और एक सही कदम लेने की आवश्यकता है। लेकिन जो स्थिति है वो स्पष्ट होनी चाहिए। एक तरह से यहाँ पे चुप्पी सी है, एक, अ, वास्तविक स्थिति जो है वो बाहर नहीं निकल पा रही है, यही इस संपादकीय में लेखक ने कहा है, राइटर ने ही मेंशन किया है। चलो आशा करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा और इससे आपको इंटरनेशनल रिलेशन पे बातें समझ में आए होंगे कि देश दुनिया में क्या हो रहा है। साथ ही आपकी इंग्लिश जो है as well as English and Hindi, you will, um, you will have a great command, strong command over English and Hindi also, है ना। इंग्लिश हिंदी पर अच्छी कमांड आपकी हो जाएगी। चलिए कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू।